Hello guys, CTET paper two social science यानी कि sst की preparation कहाँ से करें, कौन सी बुक्स पढ़ें, हाउस वाइफ टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, वर्किंग पर्सन कैसे टाइम मैनेजमेंट करें, क्या स्ट्रेटजी अपनाएँ, social science sst की पैडागॉजी कहाँ से पढ़ें, तो <coughs> सॉरी गाइज, इन सब पर मैं चर्चा करने वाली हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और welcome back to my channel Shri SSN world। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो मैं आज बात करने वाली हूँ sst की। तो sst के लिए हमें क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, इन सब पर मैं बात करूँगी। तो सबसे पहले मैं बता दूँ, social science हमारा एक सब्जेक्ट होता है पेपर टू में, जो कि आता है हमारा सिक्सटी मार्क्स का। कितने मार्क्स का आता है? सिक्सटी मार्क्स मार्क्स का। <coughs> सॉरी गाइस, जिसमें से चालीस चालीस मार्क्स के हमारा क्या आता है, कंटेंट आता है, और ट्वेंटी मार्क्स की हमारी पैडागॉजी आती है। ठीक है, अब हमारे ये चालीस मार्क्स कैसे आएँगे, हम कैसे इन्हें गेन कर सकते हैं, तो इसके लिए मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताऊंगी कैसे क्या करना है। तो इनके लिए हमें कुछ नहीं करना है, आपको history, polity, geography ये तीनों सब्जेक्ट आते हैं, इसमें इकोनॉमिक्स नहीं आती है। तो <coughs> इनके लिए आपको सिर्फ सिर्फ सिक्स टू एट की एन सी ई आर टी पढ़ना है। ठीक है, सिक्स टू एट की आपको एन सी ई आर टी पढ़नी है। अब एन सी ई आर टी कैसे पढ़नी है, इन पर कैसे नोट्स बनाने हैं और किस तरह इनको टैकल करना है, हाईलाइट कैसे करना है, इन सबको मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि एन सी ई आर टी बुक ले आइए, कहीं शॉप से ले लीजिए या ऑनलाइन मंगा लीजिए। अगर आपके पास नहीं है, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम है या कुछ है, तो आप <coughs> ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं एन सी ई आर टी बुक्स। ठीक है, तो अगर आप एन सी ई आर टी पढ़ रहे हैं तो सिक्स क्लास से स्टार्ट करिए। सिक्स क्लास की एन सी ई आर टी बहुत ही अच्छी है, मतलब सिक्स सेवन एट तीनों क्लास की बहुत ही अच्छी एन सी ई आर टी है, फ्रेंडली बुक है, आप पढ़ोगे आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि बुक से हमें बहुत ज़्यादा ज्ञान मिलता है। आप प्लीज़ बैचेज के पीछे मत भागना, विदाउट बैचेज भी आप, आप क्या कर सकते हो, सीटेट क्वालिफाई कर सकते हो। ठीक है, कैसे करना है इन सब पर मैं वीडियो डाल रही हूँ, कंटिन्यू डाल रही हूँ। मैंने हिंदी के लिए वीडियो डाल दिया है और एक, एक वीडियो मैंने सारे सब्जेक्ट के ऊपर भी बात की थी। अब मैं पर्टिकुलर वन वन सब्जेक्ट पर भी बात कर रही हूँ। हिंदी की वीडियो डल चुकी है। आज मैं social science के बच्चों के लिए वीडियो लेके आई हूँ। उन्हें कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ एन सी ई आर टी रीडिंग करनी है सिक्स टू एट की। अगर आपको एन सी ई आर टी रीडिंग में कोई प्रॉब्लम आ रही है, अंडरस्टैंडिंग नहीं बन पा रही है, एक्सप्लेनेशन नहीं मिल पा रहा है या कोई सब्जेक्ट सॉरी वर्ड समझ में नहीं आ रहा है, तो अगर आप कहेंगे तो मैं एन सी ई आर टी सीरीज स्टार्ट कर दूंगी। मैं सोच रही हूँ मैं कल से एन सी ई आर टी सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ। जो बच्चे CTET paper two social science ki preparation कर रहे हैं वो हमारी एन सी ई आर टी सीरीज से जुड़ जाइए, जो कि मैं कल से स्टार्ट करने वाली हूँ। ठीक है, हाँ एक बात और, आपको इस हमारी एन सी ई आर टी सीरीज में कोई भी important पॉइंट नहीं देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं कोई भी important पॉइंट आपको ओनली important important point नहीं पढ़ाने वाली हूँ, क्योंकि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं सीटेट में, कोई भी लाइन कहीं से भी उठाकर क्वेश्चन बन जाता है। तो मैं हर एक लाइन को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए पढ़ा पढ़ाऊँगी। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग मेरी ये सीरीज ज्वाइन कर लीजिएगा। यकीन मानिए आपको पहली बार में ही चैप्टर में क्लियरिटी आ जाएगी। फिर आप अपना <coughs> सॉरी गाइस, फिर आप अपना एनसीईआरटी रीडिंग कंटिन्यू रखिएगा। उसमें क्या होगा कि मैं सीधा चैप्टर रीड करूंगी, लाइन वाइज लाइन आपको समझाऊंगी, फिर जो important पॉइंट होगा उन्हें हाईलाइट करवा दूंगी, जिससे कि आप सेकेंड टाइम में रिवीजन करें, या सेकेंड टाइम में नहीं तो जब लास्ट टाइम में आप रिवीजन करें एग्जाम टाइम में, तो आपको क्या होता है कि लाइक सन सन वगैरह होती हैं, लाइक कोई कहीं किसी जगह का नाम वगैरह होता है, तो ये आपको एंड में क्या होता है कि <coughs> सॉरी गाइस कोल्ड हो रखा है इसलिए बोल नहीं पा रही हूँ, तो एंड में क्या होता है कि हमें टाइम नहीं मिलता है, तो वो हाईलाइट पॉइंट एंड में आप उन्हें एक बार रिकॉल कर लीजिएगा। बाकी आपको क्या है एनसीईआरटी मैनी टाइम्स आपको पढ़नी पड़ेगी, जिससे कि हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आ जाएगी और आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो कल से आपकी मैं एनसीईआरटी सीरीज स्टार्ट करने जा रही हूँ, तो जो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं तो मेरी एनसीईआरटी सीरीज को ज्वाइन कर लेना। उसमें मैं सिर्फ और सिर्फ आपको लेसन एक्सप्लेन करने वाली हूँ, किस तरह से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और देन आपको रिवीजन करना है। तो इससे आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है। इसमें कोई भी आपका पैसा नहीं खर्च होगा, ये यूट्यूब पे होगी, फ्री होगी, और जो भी प्रॉब्लम हो आपको तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। So thank you guys, take care and bye bye.